नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में hdfc bank और साथ में दो ट्रेंडिंग स्टॉक को डिस्कस करेंगे। और hdfc bank में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पर्पज से हमने कर लिया है प्रॉफिट बुक। क्या कर लिया है? प्रॉफिट बुकिंग कर लिया है hdfc bank में। और शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटी दो स्टॉक में मुझे दिख रहा है। यहाँ देखेंगे hdfc bank share target, Q4 result check what brokerages firm से, आखिर ब्रोकरेजेस क्या कह रहा है इसको थोड़ा समझेंगे। और ये हमने आपको पहले भी कहा कि ब्रोकरेजेस के जो टारगेट हैं 1720 से लेकर के 2100 के बीच में आ रहा है। यहाँ देखेंगे 2050 सिटी मेंटेन कर रहा है, 1800 देखेंगे जेफरीज मेंटेन कर रहा है, 750 एचएसबीसी मेंटेन कर रहा है, यानी 1720 टू 2100 के टारगेट दिख रहा है। इसके साथ ही अगर एचडीएफसी के अगर प्राइस को देखेंगे, मैं डेली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूं ताकि डेली टाइम फ्रेम के व्यूज जो है वो थोड़ा स्ट्रांग हो कि आखिर डेली टाइम फ्रेम पे hdfc bank क्या कर रहा है। इसको एक बार रिलोड करेंगे और hdfc bank के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट को देखेंगे। यहाँ देखें तो ऑलरेडी एक रेंज में कंसोलिडेट के बाद यहाँ ब्रेकआउट करा, हो सकता है रिटेस्ट करे। और अगेन ये जो लेवल हमने आपको पहले कहा था जो 1640 और 1720 जैसे ट्रेंड को हो सकता है यहाँ रिट्रेस करने के बाद कंटिन्यू करे। ऐसा नहीं कि hdfc bank में मैं बियरिश हूं, मुझे लगता है इससे बेटर अपॉर्चुनिटी Exide और अमर राजा बैटरी के अंदर दिखता है। Exide में क्यों? क्योंकि Exide share zoom not 12% even 17% closing रही है after Hyundai Kia join hands with arm of EV battery. North Korea की कंपनी जो है, यहाँ देखेंगे नॉर्थ कोरिया की, सॉरी साउथ कोरिया की कंपनी हुंडई मोटर कंपनी और किया कॉर्पोरेशन के साथ 8 अप्रैल को अनाउंस करा है कि ये Exide एनर्जी जो है E.V के लिए बैटरी सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगी। और इस न्यूज महज के बाद ही देखें तो आज इस स्टॉक का जो तेजी रहा है इस प्राइस से लगभग लगभग 18-20% के आसपास की तेजी रही। और टेक्निकली ये एक ब्रेकआउट था और ये कंटिन्यू करा और इसने रिसेंट के हाई को ब्रेकआउट कर दिया। एक बार मैं वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट दिखाऊं, इस समय मुझे लगता है कि ट्रेंड काफी स्ट्रांग है। आप अगर चाहें तो 354 के एसएल को लगा करके हो सकता है कि ये स्टॉक 420 और 500 जैसे लेवल्स को टच करे। मुझे Exide से ज्यादा बेटर अमर राजा बैटरी दिखता है। अमर राजा बैटरी क्यों दिखता है? क्योंकि इसको वीकली टाइम फ्रेम पे देखें तो हमने क्या देखा, एक वन साइडेड ट्रेंड लगभग 450 से वन साइडेड ट्रेंड रहा, रिट्रेसमेंट करा और अगेन 900 के आसपास ब्रेकआउट के लिए तैयार हो रहा है। और ये ब्रेकआउट कहां लेकर के जा रहा है ये देखिए थोड़ा, ये ब्रेकआउट स्टॉक को लगभग लगभग जो पहला टारगेट है 1000 का टारगेट और दूसरा टारगेट देखेंगे तो लगभग लगभग 1200 का टारगेट, यानी करंट प्राइस से पोटेंशियल टारगेट मुझे लगता है 3 टू 5 मंथ में लगभग लगभग 40 परसेंट की तेजी दिखा सकता है। ये मैं क्यों कह रहा हूं, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करो। इसको थोड़ा और बड़ा करते हैं। ये एक ट्रेंड लाइन है, ये एक ट्रेंड लाइन है जहां से कंपनी में यहाँ रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन, अब इसको यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो 1200 टू 1500 तक का लेवल्स दिख सकता है। वीकनेस क्या रहेगी, 720 के नीचे के एसएल आप फॉलो कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि अमर राजा एक बेटर अपॉर्चुनिटी।